कि अज़ाइब करने के वाल सिंपली आपको एक ऐसा फोटो को एड़ करना है जिसके बैगराउंड भाई ग्रेन कलर की हो यह थोड़ी सी यल्लो भी हो चल जाएगी बट ग्रेन या यह लो रहनी चाहिए तब जाके आप मेरी तरह इस तरह से एड़िट कर सकते हो तो फोटो एड़ करने से पहले सबसे बहले लेना अपने फोटो की इसकी नीश्मूद कर लेना जब्सक्राइब करना जाओगे या फेस पर दाव करे है वह हटाना चाहओगे तो वह वर्क को पहले क अच्छी लगे और हाँ इसकी नीश्मूद करना चाहते हो या रिटाचिंग करना चाहते हो गैस तो मेरी यह वाली वीडियो को देख लेना इसका लिंक मा नीचे डिसक्राइब करके लिखा होगा उस वीडियो पर जाके एजले सिख सकते हो कि कैसे आप रिटाचिंग कर सकत तो यहाँ पस मैं अपने हैर को चेंज करना चाहता था इसलिए मैंने एक हैर पेंजी को सैट करा तो अखर आप भी हैर चेंज करना चाहते हो अपना हैर इस्टेल चेंज करना चाहते हो गैस तो मैं बहुंस सारी आपको हैर की पेंजी दे दिया हूं जिसका लिंक अलग से है hair png download करके लिखा हुआ तो आप इस तरह से अपने hair को set करेना अपने हिसाब से अपने photo के हिसाब से किस angle पे वो देख लेना मैंने कुछ इस तरह से set करके थोड़ा बहुत erase करके set कर रहा था जिसे यहाँ पस perfectly हमारी hair set हो गई यह आप यहाँ देख सकतो बस आपको इसमें इतना ही काम करना था और कुछ नहीं करना है simply यहाँ से मैं इसे done कर दूँगा और done करनी के बाद open करूँगा draw all your option को यहाँ पे 3 dollar icon को press करेंगे जो कि left side पे देखने को मिलेगी और यहाँ save image इसको press करके यहाँ हमारी photo को save कर देखेंगे तो download कर सकते हो यहाँ भी simply add photo को press करके दो चीज़ों को add करना जो भी हमने Pixar पे photo save कर दा उसे add करना है और जादी आपको एक preset को add करना जो कि आपको मैं preset दे रखा हूँ उसका भी link आपको मैं अलग से दे दिया हूँ preset download करके dark orange preset download करके लिखा होगा उस link को click करके इसलिए download कर सकता हो preset को open करने के बाद simply यहाँ 3D icon को press करेंगे जो की उपर top पे देखने को मिलेगी उसे press करने के बाद यहाँ copy setting को press करेंगे copy setting को press करने के बाद of course यहाँ back आ जाना है and open करना जो भी हमने Pixar पे save करा था photos को hairstyle change करके उस photo को open करने को assembly यहाँ 3D icon को again press करेंगे जो top पे देखने को मिलेगी यह भी and यहाँ मैं pass adding को press करूँगा pass adding को press करते आप यहाँ देख सकता हो हमारी photo एक click में बहुत ही अच्छी तरही से edit हो चुकी है बिल्कुल professional type से लग रही है ज़रू कर लेना बाकी अगर आप beginner हो तो और कुछ मत करना इतना में आपके photo ready हो जाएगे one click में so I hope guys यह वाली editing आपको अच्छी लगए होगी and preset भी अच्छी लगए होगी अगर आपको इस तरह की भी video चीए हैस तो please comment करके बता देना जिससे आप अपनी photos को amazing तरही से edit कर सकते हो बिलकुल one click में guys भी नूलते हैं अगली video में तब तक लिए आप सभी को bye tech care